दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं mikrotik का बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर Winbox के बारे में। इस सॉफ्टवेयर को आपने पहले भी आ, सुना होगा, ठीक है। तो ये mikrotik की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं इसका परिचय दे दूं। इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से हम mikrotik की सभी प्रोडक्ट और सभी डिवाइसों को आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि आपने बाकी बहुत सारी डिवाइसों में देखा होगा कि आपको आईपी देना पड़ता है, अगर आईपी आप भूल गए तो फिर उसको ढूंढना पड़ता है या फिर आपको रीसेट करना पड़ता है। लेकिन अगर आपने mikrotik की कोई भी डिवाइस, सर्वर हो, स्विच हो, सीसीआर हो या कोई भी डिवाइस हो, अगर आप उसे क्या कहते हैं एक्सेस करना चाहते हैं तो Winbox आपका सॉफ्टवेयर बहुत ही मदद करेगा। और ये साथ में डिस्कवरी टूल का भी काम करता है, यानी कि इसके इस्तेमाल से आप आपके नेटवर्क में जितनी डिवाइस होंगी वो एक बार में डिस्कवर होके आ जाएंगे, आप उसको सीधा कनेक्ट करके आप चला सकते हैं। ना तो आपको आईपी याद रखने की ज़रूरत या ना किसी और काम की ज़रूरत की आप उसको लिख के नोट रखें। हाँ, इस सॉफ्टवेयर की एक खासियत और है, mikrotik डिवाइस को माइक के ज़रिए भी आप एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। इसके लिए आपको जाना है सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर में। सॉफ्टवेयर में जाएंगे तो यहाँ पर दो सॉफ्टवेयर आएंगे, एक Winbox, एक बैंडविड्थ टेस्ट। तो आप Winbox में आइए, यहाँ पर और भी चीज़ें आ जाएंगी, ये हम चर्चा उनकी बाद में करेंगे। तो Winbox में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा चौंसठ बिट, बत्तीस बिट। आप अपने विंडो के अकॉर्डिंग, ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग आप डाउनलोड कर लीजिएगा। हम करते हैं सिक्सटी फोर बिट। ऊपर डाउनलोड हो रहा है। तो ये सॉफ्टवेयर और बहुत ही लाइट वेट होता है, ये दो तीन एम बी का सॉफ्टवेयर होता है। इसी के एक वर्जन एंड्रॉयड वर्जन भी आता है जिसका नाम है mikrotik, जिसके ज़रिए आप अपने मोबाइल, एंड्रॉयड मोबाइल से भी सब डिवाइसों को एक्सेस कर सकते हैं। हमारा सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो गया, इंस्टॉल नहीं होता, ये सीधा आप इसको प्ले कर सकते हैं। सीधा आप रन करिए, डबल क्लिक करेंगे, ये देखिए सॉफ्टवेयर खुल चुका है। और जैसे सॉफ्टवेयर खुला तो आपके सामने ऑटोमेटिक इसमें तीन डिवाइस है जो हमारे नेटवर्क से कनेक्टेड हैं, ये शो कर गए, ठीक है। मैनेज में आप इसमें एक मास्टर पासवर्ड लगा सकते हैं सभी डिवाइसों में, और नाइबोर में क्लिक करके जैसे आप रिफ्रेश करेंगे या बगैर रिफ्रेश किए भी यहाँ पर सभी डिवाइस आ जाएंगे, जैसे MAC address, IP address, identity, version, board कौन सा, और कितनी घंटे या कितने मिनट से ये अप हैं, यानी कि डिवाइस लास्ट कितने घंटे से चालू है। जैसे आप देखेंगे इसमें तो इसमें सत्रह घंटे से चालू, ये डिवाइस अठारह घंटे से चालू और ये डिवाइस सत्ताईस मिनट से चालू। तो ये बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है।
अब इसमें डिवाइस को ओपन कैसे करते हैं, इसके लिए आप सिंपली अगर आपको आईपी से खोलना है तो यहाँ पर आईपी में क्लिक करिए तो ऊपर आईपी पड़ जाएगी। अगर आपको मैक से खोलना है तो मैक में क्लिक करें तो मैक खुल जाएगी। कोशिश करें आप जो भी आपको सूटेबल हो उसके ज़रिए आप कर सकते हैं, ठीक है। साथ में दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड सेव रखने के लिए कीप पासवर्ड, और अगर आपको ये डिस्कनेक्ट हो जा रहा है तो ऑटो रिकनेक्ट में चेक करिए तो ऑटोमेटिक डिवाइस फिर रिकनेक्ट हो जाएगी। साथ में इसमें टूल्स में जाएंगे तो यहाँ पर एडवांस मोड, लेक्सी मोड, दो मोड होते हैं। एडवांस मोड एडवांस लोगों के लिए होता है, legacy mode normal mode normal लोगों के लिए होता है। इसके बाद कैश मेमोरी अगर क्लियर करना हो अपडेट के लिए, बाकी चीज़ें ये होती हैं, ठीक है। तो हम कोई डिवाइस को एक्सेस करते हैं, चलिए इसी को एक्सेस करें। ये ये एपी है तो हमने क्लिक किया। अगर पासवर्ड है तो यहाँ पर आप पासवर्ड टाइप करिए और इसके बाद करिए कनेक्ट। जैसे करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने। यहाँ पर सबसे पहले आएगा सेशन, ठीक है, इसके बाद सेटिंग और डैशबोर्ड, और ऊपर आएगा कि ये एडमिन से कनेक्ट है यूजर, मैक आईडी ये है और ये उसका आइडेंटिटी नेम है और ये कौन सी डिवाइस है, तो डिस्क लाइट फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी आपको क्लियर हो जाता है कि कौन सी डिवाइस कनेक्ट, साथ में अप टाइम, डेट और मेमोरी सीपी यूजेस भी, साथ में यहाँ पर आईपी भी आ जाती है अगर आईपी उसमें पड़ी है, ठीक है। इसके साथ में जो साइड का पैनल मिलता है इसमें quick set, CAPsMAN interface, wireless bridge, ये तमाम सेटिंग्स सारी आती हैं जिसमें हम मेन मेन सेटिंगों के बारे में सिर्फ जान जानेंगे, ठीक है। इसमें जैसे पहला क्विक सेट, अगर आप नए हैं तो आप इससे यहाँ से तुरंत आसानी से कॉन्फ़िगर करके इसको आप अपने डिवाइसों को कॉन्फ़िगर करके point to point bridge AP जो भी बनाना हो आप बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों। दूसरा है कैप्समैन, ठीक है, ये भी एक प्रकार का इंटरफेस होता है जो इसको अलग अलग जितनी भी चीज़ें होती हैं उसके बारे में ये बताता है। इसके बाद इंटरफेस, ये भी हमें जितना इंटरफेस यानी कि जो भी पोर्ट वगैरह वगैरह होते हैं, ब्रिज, ये सब चीज़ें इसमें हमें आ जाती है, किसको लाइन बनाना है, किसको वैन बनाना है, ये सब चीज़ें वीलैन इस इंटरफेस में ही आती हैं। वायरलेस यानी कि एपी एक्सेस पॉइंट इससे संबंधित काम के लिए वायरलेस होता है, जिसमें हम हॉट स्पॉट, वायरलेस ये सभी चीज़ें कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ये आपका ब्रिज हो गया पोर्टों को ब्रिज बनाने के लिए, पोर्टों को जोड़ने के लिए। ये पीपीपी पीपीपी वही है, पीपीओ कनेक्शन के लिए स्विच, मेस, आईपी, आईपी के अंदर आपको address accounting, cloud, firewall, DNS, hotspot, ऐसे करके बहुत सारी सर्विसें मिल जाएंगी, ठीक है। एमपीएस हो गया, राउटिंग हो गया, सिस्टम, सिस्टम में आप upgrade, certificate, clock, health, identity, जो ये नाम बदलते हैं आइडेंटिटी से बदलते हैं, एलईडी, ऐसे करके बहुत सारे रीसेट उसेट करने के लिए सभी ऑप्शन आपके यहीं आते हैं। क्यू में कितने क्यू चल रही आता है, फाइल में इसके अंदर जितनी फाइलें स्टोर होती हैं डिवाइस के वो आती हैं। इसके बाद आपका रेडियस सर्वर के लिए है। टूल्स में ये कुछ अलग से टूल्स होते हैं जो नेटवर्किंग के समय में काम पड़ते हैं, उसको भी आप देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, इसके बाद टर्मिनल ये कमांड प्रॉम्प्ट हमें देता है, अगर हमें कमांड बेस काम करना है तब के लिए ये है। और इस प्रकार सपोर्ट के लिए और इसके बाद अगर आपको एक Winbox के दूसरा Winbox खोलना है तो उसके लिए भी ये होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये था एक संक्षिप्त परिचय Winbox के बारे में। आगे हम इसमें बहुत ही बेहद चर्चा करेंगे अलग अलग ऑप्शनों के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।